हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और एकदम इंस्टेंट फटाफट बनने वाली besan ki papdi की रेसिपी। इसे हम बेसन के पापड़ भी कहते हैं और ये बनाना बहुत आसान है। इस वीडियो में मैं आपके साथ एक सीक्रेट शेयर करूंगी जिससे ये पंद्रह दिन तक आप स्टोर करके रखे रहिए, एकदम क्रिस्पी रहेंगे। जैसे कि अभी मैं आपको तोड़कर आवाज़ सुनाती हूँ, ये करीबन दस दिन बाद की मैं दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, करीबन दस दिन बाद तक एकदम ऐसे ही क्रिस्पी रहेंगे। आप इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई करें, बरसात के मौसम के लिए एकदम बेस्ट रेसिपी है। तो चलिए ये गर्मा गर्म पापड़ी बनाना शुरू करते हैं। besan ki papdi बनाने के लिए सबसे पहले एक कटोरी हमने लिया है बेसन। इसके बाद इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच नमक और इसके साथ ही साथ इसमें जाएगा थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, तो ये दो से तीन पिंच है। लाल मिर्च का पाउडर आधा छोटा चम्मच और इसके बाद हम इसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल, ये हम दो बड़े चम्मच डालेंगे। इसे हम मोयन कहते हैं। ये डालना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने ये परफेक्ट डाला तब आपकी जो ये पापड़ी एकदम बढ़िया क्रिस्पी रहेगी काफ़ी टाइम तक। इसीलिए आपको ये मोयन का जो ऑयल है वो एकदम परफेक्टली और क्वांटिटी में थोड़ा सा ज़्यादा डालना है। अभी मैं आपको दिखाऊंगी आप कैसे पता कर सकते हैं कि जो हमने मोयन के लिए ऑयल डाला है वो एकदम परफेक्ट है। तो यहाँ पे मिक्स करते रहिए आप इसे। बाद में आप इसे मुट्ठी के बीच में बैंड करके देखिए, अगर ये मुट्ठी के बीच में अच्छे से बैंड हो रहा है, जैसे कि ये देखिए इस तरह से, तब आप समझ जाइए मोयन एकदम परफेक्ट है। अगर ऐसा नहीं हो रहा है तब आप इसमें थोड़ा सा ऑयल और डालें। अब हम इसका डो लगाएंगे। बेसन में बहुत कम पानी लगता है, इसीलिए ज़रा ज़रा सा आप पानी डालिए और इसका हमें एक कड़क सा डो लगाना है। याद रहे सॉफ्ट नहीं लगाना है, इसका डो हमें कड़ा लगाना है। तो ये देखिए मैंने इसका एकदम कड़ा डो लगा लिया है। अभी इसे हम ढक के छोड़ देते हैं दस मिनट के लिए, जिससे कि इसका जो एक्स्ट्रा वाटर होगा या फिर नमी होगी वो अच्छे से उड़ जाएगी। तो इसे दस मिनट को मैं छोड़ रही हूँ प्लेटफॉर्म पे और दस मिनट बाद ये देखिए हमारा जो डो है एकदम रेडी है। अब हम इसकी पापड़ी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें इसकी लोइयाँ कट करनी है। तो जितना कि हमारे लड्डू वगैरह का साइज़ होता है बिल्कुल उतने ही साइज़ की हम इसकी लोइयाँ कट करेंगे। देखिए बिल्कुल इतने साइज़ की, ज़्यादा बड़ी नहीं लोई कट करनी है आपको। ये देखिए एकदम बॉल की तरह सारी लोइयां आप एक बार में ही कट कर लें, जिससे कि एक सी एकदम लोई कट होंगी। और अब मैं आपको एक लोई की ये पापड़ी बनाकर दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा गेहूं का आटा लिया है, जो गेहूं का नॉर्मल आटा रहता है वही है। आपके पास अगर मैदा वगैरह हो या फिर आप बेसन यूज़ करना चाहते हो तब आप बेसन भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा लगाएंगे और इसे इस तरह से हथेलियों के बीच में हल्का सा इसका साइज़ जो है वो बढ़ा देंगे। और अब हमें अच्छे से चारों तरफ रोटेट करते हुए इसे बेलना है। बेलते टाइम एक बात का ध्यान देना है आपको कि चारों तरफ आपको रोटेट करके बेलना है। और ये देखिए हमारी एक पापड़ी बनके तैयार है। एकदम इसकी जो थिकनेस है आपको एकदम पतली रखनी है।
दूसरा बेल का तैयार कर लेते हैं। तो इसे भी एकदम वैसे ही हमें रोटेट करते हुए हल्के हाथ से बेलना है। टाइट हाथ का अगर आप यूज़ करेंगे तब ये आपसे पलटते टाइम टूट सकता है। तो ये हमारी सारी पापड़ी बनके तैयार है। इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। ऑयल हमारा परफेक्ट गर्म है, ये डाल देंगे। फ्लेम को मीडियम रखा है और इन्हें हम अच्छे से हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पर फ्राई करिएगा, उससे अंदर तक अच्छे से फ्राई होंगे, एकदम क्रिस्पी रहेंगे। हाई फ्लेम पर अगर आप करेंगे तो कलर तो अच्छा आ जाएगा, लेकिन ये थोड़े से कच्चे लगेंगे। जब आप इन्हें खाएंगे तब आपको लगेगा कि ये थोड़े से कच्चे हैं, इसीलिए मीडियम फ्लेम पर इन्हें आप फ्राई कर लें। और ये देखिए एक फ्राई हो चुका है, दूसरा डाल देते हैं। तो यहाँ पे इसे मैं निकाल के रख लेती हूँ, दूसरा डाल रही हूँ अब। और सेम तरीके से आपको ये सारे पापड़ी जो है फ्राई कर लेनी है। इन्हें फ्राई करने में आपको कढ़ाई को ज़्यादा ऑयल से भरने की ज़रूरत नहीं है, कम ऑयल में ही ये एकदम बढ़िया से फ्राई हो जाते हैं। तो ये देखिए हमारी besan ki papdi बनके एकदम तैयार है। और आप इन्हें गर्मा गर्म सर्व करें टोमेटो केचप के साथ। अगर आपको हरी चटनी पसंद है तब आप इसे हरी तीखी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। किसी भी चीज़ के साथ सर्व करिए, सभी के साथ ये एकदम परफेक्ट जाएगा। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितने ज़्यादा क्रिस्पी हैं। तो ये आपको आवाज़ से ही लग रहा होगा बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनी है। आप एक बार ये besan ki papdi बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ज़्यादा पसंद आएगी आपको। और अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो आप मेरी वीडियो के नीचे प्लीज़ लाइक का बटन दबाएं और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।